नमस्ते दसकों मैं अपनी इपजी चैल्मे में आपनों का स्वागत करती हूं मैं आप लोगों के लिए कुछ नए टीप लेकर आई हूं जो नौरात्र में बहुत ही कारगर है ऐसे भी नौरात्र का दिन बहुत सुब मना जाता है और नौरात्र जब तक रहता है हम लोग मैं कोई बदलाव नहीं बता रही हूं जैसे हम लोग नौरात्री में पूजा करते हैं जैसे जो फास्टिंग में अपना फास्टिंग करे और नौर्मल लोग जैसे पूजा करके खानावन अपना खा लिये तो अपना पूजा करके खा लिये लेकिन जो मैं टीप बता रही ह जिससे मुझे फाइदा मिलता है तो मैं यह अपनों से भी सेर कर रही हूं यह नवरात्र में कोई भी पूजा साधना जो है आदमी इसलिए करता है कि नवरात्र के समय सभी देवी देवता जागरित रहते हैं और उस समय हम लोग का मनोकामना निशित पूर्ण होता है अगर द मैं पिछले वीडियो में अपनों को बता चुकी हूं कि मैं कोई भी उपाय सधारनी करती हूं मुझसे बड़ा और यह ज्यादा मतलब ताम जाम वाले पूजा पाट नहीं होते हैं हमसे मैं साधा सिंपल अपने लाइफ में जो यूज करती हूं वहीं अपनों से आज सेर कर रही हूं तो मैं पहला टीप यह बता रही हूं कि यह नवरात रिजी साथ तारीक को एस्टाड हो रहा है और विज्या दस में पंद्रव को पढ़ रहा है तो इस बीच में हम लोग यह सब जो टीप है बता रही हूं उसको अजमाएंगे तो जरूर फायदा मिलेगा तो पह कि पीपल का पत्ता ले लिजिए और उस पे पीला सिंदूर जो आता है हनुमान जी को जो पीला सिंदूर से पूरा लेप लगाया जाता है सरीर पे तो वहीं पीला सिंदूर ले लिजिए और उस पीपल के पत्ते पे राम नाम लिख देजिए पीपल के पत्ते पे राम नाम जैसे फल हो मीठा है मिठाई हो मतलब कुछ भी मीठा चीज रखना है उस पीपल के पते पर कुछ मीठा दख करके चड़ा दीजिए और हन्मान जी से प्रात्ना करिए कि है इस वर मेरे घर में सुक्सांती संवरिधी दीजिए या मुझे पैसों की कमी है तो मेरा ये आठी कठ नहीं दूर कीजिए या मेरे बच्चों पर दया करिए मेरे बच्चे अच्छे से मन लगा कर नहीं पढ़ रहे हैं तो बच्चे पढ़ने में सक्सेस हों पढ़के उनका लाइफ मतलब अच्छा बने या मेरे पास यह चीज की कमी है मतलब जो आपके दिल में हो जो आपको क जीवन में जो भी कठनाई है वो दूर होना ही होना है इस वर आप पर दया जरूर दिखाएंगे हनुमान जी कर्ष्ट के निमारन देवता हैं तो यह टीप आपको मतलब फायदा करेगा हैं करेगा दूसरा आगर आपके पास समय है पुजा करने घर में पुजा जैसे नियम से किये कर लिए उसके बाद सीवलिंग पेज जा करके सीव के मंदीर हो या कोई भी मंदीर मतलब उसमें सीवलिंग होना चाहिए सीवलिंग के पास जाए बेल पत्र चढ़ाइए चावल चढ़ाइए और सीव जी से भी प्रात्ना करिए कि हे सीव जी हे भोले नात हम पर दया क करें मेरी यह मनों कामना है पूर्ण नहीं हो पा रही है अपने मन में जो आपको मांगना है सीव से या जो आपको तकलीफ है वो सी भगवान से कहिए और कहके वहां माथाटे की और चले आईए ये टीप भी आप 7 से 15 तारिक तक डेली करते रहें जैसे पीपल के पत्तावाला डेली करते रहना है उसी तरह एक डिली करते रहना है साल ते नौराता चड़ चड़े रहे हैं अपय पन्द्रह तारिक तक करना ऐ एक नज नागा नहीं करना है आप जैसे जो मैं बार बार यह कर रहे हूं कि आप जो पूजा करती हैं दुर्गा जी का उसमें कोई छेड़ छा नहीं करना है वो पूजा उसी तरह करते देगे लेकिन जो ये टीप मैं बता रही हूं वो पूजा के बाद का है उस टीप को पूजा करने के बाद फोलो करें और देखिए मेरा आपसे यहीं अनुरुद है कि एक बार मेरा टीप आज और आता चड़ रहा है यानि की साथ तारिक को तो उस दिन आपलो पूजा उजा घर में निते जैसे करती है वैसे कर लीजिए और एक नीबू ले लिजिए और अपने में गेट के चोवकट पे बांध के लटका दीजिए और छोड़ दीजिए इससे आपको फायदा ये कि आप आपके उपर बुधी नजर नहीं लेगेगी आपके परिवार के उपर बुधी नजर नहीं लेगेगी और आपके परिवार में किसी का तवियत बहुत ज़्यादा खराब हो तो उससे बंदवाई तो और बेहतर क्योंकि उसके स्वास्त में भी फायदा होगा हम यह आप दवा लेते रहें लेकिन बीमार है तो उसमें कुछ दुर्गाजी आपको फायदा देंगी आपको सहुलियत मिलेगा आपके स्वास्त में थोड़ा सा रिकवरी दिखेगा तो ये नीबु वाला भी बहुत अच्छा तोटका है इसको बार लेने से आपको परिवार के तो ये भी आप अपलाई करिए अपने जीवन में अब मैं चौथा उपाय और बहुत ही बहुत ही महत्तपन उपाय बता रहें जो फायदा तो बहुत किया है हमको आपको भी करेगा तो ये उपाय भी आप लोग करिए और अगर मेरा वीडियो आप लोग को पसंद आए तो लाइक करिए सेर करिए कॉमेंट करिए सब्सक्राइब जाद कीजिए ताकि मैं ऐसा ऐसा कोई भी टीप आप लोग के सामने लाओं तो आपको तुरत के तुरत ये टीप पता चल जाए और समय रहते आप उस टीप को फॉलो करें अपने जीवन में उसका लाग उठाए तो म पूरा नवरात्र भरका था नीवुला सिर्फ एक दिन का है और यह जो बता रही हूं बस नवरात्र के दूसरे दीन ही करना है उसके बाद इसको नहीं करना है तो नवरात्र के दूसरे दीन आप एक लाल कपड़ा ले लीजिए पहले पूजा अपना कर लीजिए जैसे पू ब्रह्म चार्णी मा उजला कपड़ा पहुंती है सफेद वस्त धारन करती है उनको सफेद बहुत पसंद है ब्रह्म चार्णी मा को तो हम लोग भी उस दिन एक उजला दूपट्टा अपने सिर पे दख लेंगे कोई भी ब्लाउज का पीश कर तुकड़ा हो या लाल रुमाल हो मतलब लाल ही लेना है दूसरा कलर नहीं बना चाहिए तो लाल कपड़ा ले लीजिए और उसमें छे चुटकी कुमकुम रख लिजिए ओ कुमकुम जो हम लोग लगाते हैं लाल वाला जैसे हम लोग लगाय हु ये नहीं कि पिला ले ले लिए आटे लाल वला ले लेडा है और नो लॉग में लोग लेको इसका फूल नहीं तूटा हूँ hell नहीं आता है। फूल नहीं तूटा होना चाहिए फूल तूट जायेंगा तो पर आता थिरấ reached book छे चुटकी कुंकुम लो लिए छे लोंग ले लिए, सॉरի, छे लोंग लेना है फूल वाला छे लोंग लेना है जो लो होना, जासे इम बिंडिया लेना है जैसे हैं, प्लेन कोई उसपर वर्क नहीं, कोई मतलब डिजाइन नहींट, studying Ne ہाधूल नहीं, टॉंछिह मिट्टी चीकने तो में हसे नुट्टी मिट्टी मेना है तो युचिकने कि और चाया हो से बाद करके बात रखना किसी को बताना नहीं है ले गए और नदी में बिसर्जित कर दिये हो नदी में बहा के चूप-चाप चले आए पीचे मूर् करोज बहां पर नाम करके इस लटकी आजाना है और वहां पर बोलना है कि है माधरुगा कै वहां पर मेरी मनुकामनायद सब्सक्राइब और मेश्चेशन करें जाद करें नियुके फिर नियुकूण से भुभाहनरहां imaging तो मादुर्गा यह सारी बधाओं को दूर करके आपका घर बन बादेंगे अगर आप जमीन लेना चाहिए पैसा होते हुए भी बीस जगह भटक रहे हैं आपके मन के लाइक जमीन नहीं मिल रहा है तो कहीं दाम ज्यादा होदा है मतलब कुछ भी प्रोब्लम है तो उस प्रोब्लम को भी दुर्गा मा कर नस्ट कर देंगे और आपको जमीन लेने में भी सहुलियत मिलेगी अगर आप फ्लैट ले रही हैं पसंद नहीं आ रहा है या लोकेसन अच्छा नहीं है तो यह सब में लिडिया आपको दुर्गा मा मदद करेंगी अगर मन ऐप को मन किला घुमने एक पाईसा है लेकिन हो लेकीन बीन लेपा रही है या पैसे के जाम नहीं हो पा रहा है जिसके चलते आपन ले पा रही है तो उसमें भी एक और लेना हो हो मकान लेना हो या कोई वाहन लेना हो सब में ये टिप जो मैं लाल कपड़े वाला तीप बताएं हूं नौरातर के दूसरे दिन वाला सब में ये टिप कारगर है और आपको ये टिप अजमा कर देखना है कि फायदा करता है कि दम फायदा करेगा मेरा मतलब मानना है मेरा दा लेने से पहले हैपी नहीं रात्री आप लोगों को भी शुह नहीं रात्री और मेरे लिए भी और मुझे लाइक करिए सब्सक्राइब करिए ताकि मैं अगला वीडियो आप लोगों के लिए जल से जल से लेके हाज दो जाओं तो ओके बाए टेक एर